पूरे दिन लगी रहेगी चंद्रमा स्ट्रमण नक्षत्र में पूरे दिन चलते रहेंगे जिसके नक्षत्र स्वामी चंद्रदेव है आज के जन्मे जातक सुंदर, दानी, सर्वगुन संपन, धनी, विद्वान और प्रसिद्धी पाने वाले होते हैं ऐसे जातक लोगत्रिय, आस्तिक, हस्मुख, सहनशील, धर्म परायन, हर काम को सोच विचार कर करने वाले व्यापार में सफल और उन्नतिशील होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा चंद्रमा और सनी की स्थिती अन्पूल रही तो पूर्ण सफल होंगे चंद्रमा आज भी मकर रासी में ही चलते रहेंगे जिसके राशी स्वामी सनी देव है आज से पवित्र सावन मास प्रारंब हो रहा है जिसमें भगवान संकर की पूजा, आराधना, जप और विभिन द्रभ्यों से अभिशेक किया जाता है अपनी अभिलासा के अनुसार शिवलिंग के अभिशेक का अलग-अलग महत्व है सामाने तह बेल पत्र और शिवलिंग पर चड़ा कर नित्य प्रती कम से कम जलाविशेक करना चाहिए जंगली फल और बनस्पतिया महादेव को अत्यंत प्री हैं जिसमें भांग, धतूरा, शमी, इत्यावी यथा संभव अर्पित करना चाहिए मेश रासी के जातकों के लिए चंद्रमा, मकर रासी में, केतू और मंगल के साथ दस्वे घर में चल रहे हैं कार योजनाएं बिक्सित होंगी, नई क्रिया सीलता की पेरणा मिलती रहेगी और काम करने का केंद्र बिंदू निर्धारित योजनाव को बिक्सित करना होगा साजेदारी लावदायक रहेगी, आर्थिक पक्स सामान रहेगा मगर घर, ग्रिहस्ती और माता के संबंदों में उतार चड़ाव संभावित है फिर भी घरेलू मामलों में सहयोग मिलेगा ब्यावसाइक वीवाद में सावधानी रखनी चाहिए और कार छेठ से संबंदृत यात्रा का योग भी बनता है अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा ब्रिश रासि के जात्कों के लिए पराक्रम बढ़ा रहेगा और कर्तब निष्ठा बनी रहेगी बहुत धिक छमता का विकास होगा और अधिक्तम कार योजनाओं की रूपरेखा सफल रहेगी नई कार योजनाओं में लाव और साजेदारी में सफलता अफ्राप्त होगी साथ ही रुके हुए सरकारी कामकाज पूरे होंगे बिरोधियों से सावधानी अपेक्चित है मन किसी अग्द्यात भय से इस्थिर रहेगा पिता के स्वास्त की चिंता लगी रहेगी मगर ब्यावसाई क्रति असपर्धा में लाव मिलेगा सिक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी मगर स्वास संबंधि सावधानी अपेक्चित है मित्वन दाशे के जातकों को आर्थिक छेत्र में सावधानी अपेक्चित है और निर्णे लेने की छमता में उतार चड़ाव संभावित है हाला कि ब्यावसाइक उदेशों की पूर्ती और आर्थिक लाव के प्रती सकारात्मा पिरणा मिलती रहेगी और संबंधित मामलों में छोटी यात्राएं भी संभावित है अनावसक चिंता और मानसिक दबाव भी महसूस हो सकता है हाला कि सकारात्मा कुर्जा अस्तर और आत्मिश्वास कायम रहेगा जो कि आपकी ब्यावसाइक सफलता के लिए महत्पून होगा सिक्षा प्रत्योगिता के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा साजेदारी के कामों में लाव संभव है साथ ही स्वास संबंदी आवसक सावधानी बनाए रखे करक रासिके जातकों की मानसिक सक्रियता बनी रहेगी कारच्छत में उत्साह और विकास की दर्मन मुताबिक बनी रहेगी आर्थिक लाग सामान रहेगा मगर खर्च की इस्थिती भी संभावित है कार योजनाएं आपके अनुरूप चलती रहेगी और विरोधियों की साजिस नाकाम होगी मगन्दी जी संबंदों में उतार चलाव और स्वास संबंदी जटिलताएं संभावित है विद्यातियों के लिए समय अनुकूल है सासन सत्ताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा और कारे की अधिकता लगी रहेगी और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा सिंग राशी के जातकों के लिए मन में नकारात्मक विचारों का उठना कामों में रुकावट, धन, खर्च और सास सम्मंदी समस्याओं का संकेत मिलता है उत्साहम में कमी बनी रहेगी मगर पारिवारिक सहयोग और सकारात्मक पेरना जारी रहेगी कारचेत के निरंतरता बनी रहेगी और आर्थिक लाव सामानी रहेगा सासन सताव और विभागी करमचारियों का सहयोग मिलता रहेगा संतान सम्मंदी चिंता बनी रहेगी सिक्षा प्रद्योगिता में प्रयास जारी रखें स्वयम के दूरुपयोग से बचे और स्वास समंध्य आवसक सावधानी बनाए रखे कन्या राश के जात्कों के लिए आर्थिक लाव के नए उसर सामने आएंगे कारेच्छेत में विकास और सरकारी सहयोग कायम रहेगा मगर ब्यावसाई गत्विधियों और आर्थिक लाव में उतार चड़ाव का संकेत मिलता है मानसिक व्यद्रता हर काम के प्रति जल्दबाजी और उत्साह में कमी संभावित है हाला कि सरकारी सहयोग बना रहेगा और अधिक्तम काम पूरे होंगे साजेदारी के प्रस्ताव लावदायक रहेंगे अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा तूला रासि के जातकों के लिए कारेच्छेत्र की अनावर्सक रुकावटें खत्म होंगी नीजी निवेश के लिए समया नकूल रहेगा भूमी वाहन या प्रापर्टी संबंदित मामले सामने आएंगे चंद्रमा के नक्षत्र का फल आपके लिए लागडायक रहेगा मगर चंद्रमा के केतु के साथ होने से अनावसे घबराहट बेचैनी निरणय लेने की छमता और आत्मसंतुष्टी में उतार चड़ाव संभावित है विद्याखियों को अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा सरकारी काम काजबूरे होंगे और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा ब्रिश्चिक राशिके जात्कों के भाग्यवस काम अच्छे होंगे चंद्रमा के अपने नक्षत में चलने से रुके हुए काम संपन्ध होंगे और विवादित मामलों में सफलता का संकेत मिलता है आर्थिक लाग सामाने रहेगा अच्छे कामों में खर्च की स्थिती बनी रहेगी हलाकि शंकाओं का दोर भी जारी रहेगा जो की कारेच्छे की सकारात्मक पहल को प्रभावित करने का काम करेगा पारिवारिक दायत की पूर्टी में आ रही रुकावटें खत्म होंगी सिक्षा प्रत्योगिता में सखलता संभावित है प्रयास जारी रखें और वयवाहिक मामले फलिभूत होंगे धनु राशी वाले जातकों के लिए वाणी पर नियंत्रण और आर्थिक लेंदेन में सावधानी अपेपचित है व्यावसाई को देश्यों में उतार चड़ाव और अनावर्सक रुकावट संभावित है महतपूर निरनाय सोच समझकर और धैर पुर्वक लेना चाहिए रखचनात्मा प्रयासों में देरी पारिवारी मधूर्ता में कमी और मानसिक दबाव बना रहेगा हाला कि साजेदारी के कामों में लाव मिलेगा और सरकारी कामकाच पूरे होंगे विध्यातियों के लिए समय अनकूल है सकारात्मक पेरणा जारी रहेगी वैवाहिक प्रयास फलिभूत होंगे मगर स्वास संभनिस आवधानिया आपेक्षित है मकर रासिक जात्कों के लिए मानसिक रियासीलता बनी रहेगी की रचनात्मक प्रियास सार्थक होंगे, सरकारी कामकाज में सहयोग मिलेगा, प्रतिनीधित करने का मौका मिलेगा और अंतरमन का सहयोग कारेचेद को विक्सित करने में सहायक होगा. आती उत्साहित महसूस करेंगे मगर स्वयम के स्वास पर सावधानी या पिक्षित है सासर सत्ताव अधिकारियों के साथ हैं विभागिय सहयोग भी बना रहेगा और मेहनत करने की प्रवृत्ति कायम रहेगी आर्थिक लाग से अधिक खर्च की स्थिती संभावित है स्वास पर सावधानी या पिक्षित है मीन राशी के जातकों के कार चेतर में विस्तार होगा आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा आय संबंधी मामलों में सहयोग मिलता रहेगा रचनात्मक सक्रियता बनी रहेगी मगर आपके आत्मिश्वास में उतार चड़ाव संभावित है कार्य योजिनाय सुचारू ढंग से चलती रहेगी साजेजादी के नए प्रस्ताव सामने आएंगे जिसमें पारिवारिक पेरना और सहयोग लावधायक रहेगा सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी और संतान संबंधी चिंताओं में कमी आएगी वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा और पारिवारिक दाईतु की पूर्पी होगी आज के लिए बस इतना ही कल फिर में लेंगे ओम नमाशिवाय